Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे LT TET and commission के लिए लास्ट वन ईयर के करंट अफेयर के क्वेश्चन और HP GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो ठीक है ना, ये आपकी HP LT TET और कमीशन के साथ साथ HP police और HP forest guard के लिए भी महत्वपूर्ण होने वाले हैं, इसलिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और अपने परिजनों के साथ शेयर कीजिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, डी डॉस अटैक जो हाल ही में समाचारों में था किस क्षेत्र से संबंधित है? तो क्या था समाचारों में दोस्तों? तो ये था डी डॉस अटैक, ये हाल ही में समाचारों में था और ये पूछा गया है किस क्षेत्र से संबंधित है, तो ये होगा साइबर सुरक्षा से संबंधित। क्या है? साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड था ये। अगला क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रीय महासागरीय एवं वातावरणीय प्रशासन ने हाल ही में new climate new climate normals जारी किया है? तो ये किया गया है यूएसए के द्वारा। यहाँ पर ऐसे ही विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन महामारी का सामना करने के लिए भारतीय सशस्त्र सेना द्वारा हाल ही में प्रारंभ किए गए ऑपरेशन का क्या नाम है? तो ये था ऑपरेशन कोजीत। क्या है जो ये ऑपरेशन कोजीत है? यह कोविड नाइन्टीन महामारी का सामना करने के लिए भारतीय सशस्त्र सेना के द्वारा प्रारंभ किया गया ऑपरेशन था ये। ठीक है ना, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए। अगला क्वेश्चन है, आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सार्वजनिक स्थानों पर थूकना अब अपराध है? तो ये होगा अनुच्छेद इक्यावन बी। किसके अंतर्गत है ये? आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के अंतर्गत है और ये अनुच्छेद है इक्यावन बी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सार्वजनिक स्थानों पर फेस मास्क पहनने की अनिवार्यता की घोषणा करने वाला प्रथम भारतीय शहर कौन सा है? तो ये हो जाएगा मुंबई। जो मुंबई शहर है ये सार्वजनिक स्थानों पर फेस मास्क पहनने की अनिवार्यता को घोषित करने वाला पहला भारतीय शहर है। इसी के साथ कई बार ये प्रश्न भी बन सकता है कि जो भारत का वह कौन सा राज्य है जिसने हंड्रेड प्रतिशत प्रथम जो टीका लगता है, जैसे आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन की दो वैक्सीन लगती है, एक पहले लगती है और एक दूसरी। तो हाल ही में जो पहली कोविड नाइन्टीन की शत प्रतिशत टीकाकरण करने वाला भारत का कौन सा राज्य बना है? तो ये होगा हिमाचल प्रदेश। इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न आपसे बन सकता है, इसको याद रखिएगा। तो अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, गार्डनर, जो Gartner 2019 digital workplace survey के अनुसार विश्व की सबसे डिजिटल दक्ष देश कौन सा है? तो ये हो जाएगा भारत। याद रखिएगा, जो गार्टनर 2019 डिजिटल वर्कप्लेस सर्वे के अनुसार विश्व की सबसे डिजिटल दक्ष देश कौन सा है? तो ये भारत हो जाएगा। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा।
आगे है, निम्न में से किसने हाल ही में एक नई वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड जिसका नाम टॉकबैक है को लॉन्च किया गया है? किसने किया है टॉकबैक को लॉन्च? ये गूगल के द्वारा किया गया है। और ये किस प्रकार का है? यह new virtual bird braille keyboard है। कैसा कीबोर्ड है? ब्रेल। ब्रेल तो आपको मालूम ही होगा, जो दृष्टिहीन लोगों के लिए उपयोगी में लाया जाता है, उसको ब्रेल लिपि कहा जाता है। और इसी प्रकार का ये कीबोर्ड भी है। और इसको किसने किया है लॉन्च? गूगल के द्वारा। और इसका क्या नाम है? टॉकबैक है इसका नाम, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में एक पुस्तक जिसका शीर्षक है shuttling to the top the story of PV Sindhu नामक पुस्तक को लिखा है? किसने लिखा है ये? ये लिखा है वी कृष्णा स्वामी के द्वारा। क्या नाम है? वी कृष्णा स्वामी। आगे क्वेश्चन है हिस्ट्री का, पूछा गया है महान शासक कनिष्क किस राजवंश से संबंधित थे? तो जो कनिष्क थे तो ये थे कुषाण वंश से संबंधित। यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 42, किताब उल हिंद नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है अलबरूनी के द्वारा। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात बता देता हूँ, अगर आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp Group के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उनके साथ जुड़ सकते हो। उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर जाकर इन ग्रुप के साथ अवश्य जुड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको महत्वपूर्ण वीडियोस प्रदान की जाती है। इसी के साथ जीके और Current Affairs से संबंधित प्रश्नों को भी दिया जाता है जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, इसलिए आप अवश्य हमारे ग्रुप के साथ जुड़िएगा। आगे हम डिस्कस करेंगे अब HP GK को, ठीक है ना। तो तो जो HP GK का पहला क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है प्रथम बार डॉक्यूमेंट सेव करने के लिए इनमें से किस विकल्प का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों ये है कंप्यूटर का क्वेश्चन, इसको देख लेते हैं। जो प्रथम बार डॉक्यूमेंट सेव करने के लिए किस विकल्प का उपयोग किया जाता है, तो ये हो जाता है सेव एज का, ये सही विकल्प हो जाएगा। यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं HP GK के क्वेश्चन। HP GK का क्वेश्चन है, 2000 की 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की शहरी आबादी की कुल जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? शहरी आबादी का कुल जनसंख्या प्रतिशत पूछा गया है हिमाचल प्रदेश की, तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा बी, दस पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत। क्या है? दस पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत। ये हिमाचल प्रदेश की शहरी आबादी की कुल जनसंख्या का प्रतिशत है, याद रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन आपके सामने लाए गए हैं ये सभी 2021 में पूछे गए परीक्षा के प्रश्न हैं, इसलिए ये महत्वपूर्ण होते हैं आपकी परीक्षा के लिए, जो आपकी आने वाली परीक्षा है इसके लिए महत्वपूर्ण होंगे, तो इसलिए वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंग अनुपात क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बहुत सी परीक्षा में से पूछा जाता है। तो ये हो जाएगा नौ सौ बहत्तर। क्या है? नौ सात दो, नौ सौ बहत्तर।
अगला क्वेश्चन है 99, हमीर उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में मनाया जाता है? तो यहाँ पर जो विकल्प में दिए गए हैं सिरमौर, सोलन, किन्नौर, तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा डी। हमीर उत्सव यहाँ पर नहीं मनाया जाता है, ये हमीरपुर में मनाया जाता है हमीर उत्सव। अगला क्वेश्चन है, बिनवा हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, आपकी परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो बिनवा है ये हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो ये हो जाएगी ब्यास की सहायक नदी बिनवा। अगला क्वेश्चन है 101, इसमें पूछा गया है नाको झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जो नाको झील हो जाएगी ये हो जाएगी किन्नौर में। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 102, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश की गुलेर रियासत के संस्थापक कौन थे? तो जो गुलेर रियासत के संस्थापक माने जाते हैं तो ये हो जाएंगे हरिचंद। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नूरपुर रियासत की राजधानी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में स्थित थी? तो जो नूरपुर रियासत है इसकी राजधानी स्थित थी आपके पठानकोट में। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भरमौर का प्राचीन नाम क्या था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो जो भरमौर का प्राचीन नाम था तो ये था ब्रह्मपुर। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा, ब्रह्मपुर या भरमौर ये पड़ता है आपके चंबा में, याद रखिएगा इसको। अगला क्वेश्चन है 105, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश के किस स्थान को लोकप्रिय रूप से पीच बाउल ऑफ एशिया, क्या है पीच बाउल ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएगा राजगढ़। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 106, इसमें पूछा गया है चंबा सेवक संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो जो चंबा सेवक संघ है इसकी स्थापना की गई थी 1936 में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है 107, इसमें पूछा गया है हिम ऊर्जा पन बिजली परियोजना का कार्य किस अभिकरण के अंतर्गत किया गया था? तो ये किया गया था HPSEB। क्या है? HPSEB के अंतर्गत इसको अभिकरणित किया गया था। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है 108, इसमें पूछा गया है army training command Himachal Pradesh के किस स्थान में स्थित है? क्या है आर्मी ट्रेनिंग कमांड? ये हिमाचल प्रदेश के शिमला में स्थित है। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 109, इसमें पूछा गया है जांगी मठ हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में स्थित है? तो जो जांगी मठ है ये हिमाचल प्रदेश के रिकांगपिओ में स्थित है। ठीक है, इस तरह के प्रश्न भी बहुत सारे परीक्षा में पूछे जाते हैं कि जो मठ से रिलेटेड हो गए, मंदिर से रिलेटेड हो गए, इन प्रश्नों को आपको याद करना है क्योंकि ये आपकी आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक्स में एक है।
आगे पूछा गया है बिजारी विकासखंड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो याद रखिएगा क्या, जो बिजारी विकासखंड है, बिजारी विकासखंड ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगा हमीरपुर में। यहाँ पर जो विकल्प ए है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है महाराणा प्रताप सागर झील, इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है। तो बताना है कि जो महाराणा प्रताप सागर झील है इसका अन्य नाम क्या है? तो ये हो जाएगा पोंग झील या पोंग डैम। अगला क्वेश्चन है रूपा घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जो रूपा घाटी है तो ये हो जाएगी आपके किन्नौर में स्थित। यहाँ पर जो सही विकल्प सी हो जाएगा। यहाँ पर आपको किन्नौर से एक दो फैक्ट बता देता हूँ। तो कई बार आपसे ये पूछा जा सकता है कि अंगूरों की भूमि किस जिले को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है। यहाँ पर जो दूसरा प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि जो शीला पर्वत चोटी है ये किस जिले में स्थित है?
किन्नौर को।
तो ये भी हो जाएगी आपके किन्नौर में ही। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये किन्नौर जिला। अगला क्वेश्चन है शीतीधार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जो शीतीधार है ये हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिला में स्थित हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है पाँच, पोरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो जो पोरी मेला है ये हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिला में मनाया जाता है। यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छः, रानी खैरगढ़ी हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित थी? तो ये थी आपके मंडी से। कौन है ये? रानी खेड़गढ़ी, ये मंडी से संबंध रखती थी। अगला क्वेश्चन है बुशहर रियासत के संस्थापक कौन थे? तो जो बुशहर रियासत है इसके संस्थापक थे प्रद्युम्न। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि जो प्रद्युम्न है किस भगवान से संबंधित रहे हैं? तो ये भगवान श्री कृष्ण से संबंधित थी। अगला क्वेश्चन है आठ, हिमाचल प्रदेश के त्रिगर्त रियासत की राजधानी क्या थी? जो त्रिगर्त है इसकी राजधानी पूछी गई है तो ये थी नगरकोट। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नौ, बैजनाथ का पुराना नाम क्या था? तो जो बैजनाथ है इसका पुराना नाम था किरग्राम। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। तो अभी हमने पीछे इसको डिस्कस किया था कि जो ब्रह्मपुर है इसका जो भरमौर का पुराना नाम क्या था? तो ये ब्रह्मपुर था। तो देखिए इसी प्रकार से पूछा गया है बैजनाथ का पुराना नाम क्या था? तो ये किरग्राम था। अगला क्वेश्चन है लांबाडुग जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस नदी में निर्मित है? तो जो जल विद्युत परियोजना है लांबाडुग, तो ये ब्यास नदी में निर्मित है। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हरिराय मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में स्थित है? जो हरिराय मंदिर है ये हिमाचल प्रदेश के चंबा में स्थित हो जाएगा। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा कल्याण योजनाओं, रोजगार सृजन और जनमंच की देखरेख के लिए हाल ही में कौन सा ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम की शुरुआत की गई थी? तो ये की गई थी हिम प्रगति ऐप की शुरुआत या बे पोर्टल इसे कहा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत सितंबर 2018 तक बैंकों में कितने मूल बचत खाते थे? तो ये थे दस पॉइंट छः नौ लाख। कितने थे? दस पॉइंट छः नौ लाख बचत खाते। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, हिमाचल प्रदेश सरकार ने आई एन पी एच विभाग की जो जी आई पाइप का एक प्रदायक कौन सा है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प D, H P state civil supplies corporation. D सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में कितने सरकारी सब्जी विकास केंद्र कार्यरत हैं? तो ये हो जाएंगे तीन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर बीस, इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा स्मार्ट ग्रीन शहरों की जलवायु के लिए एक कार्यक्रम है? तो ये हो जाएगा विकल्प ए, नगर वन उद्यान योजना, एक कदम हरियाली की ओर। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश में अब तक ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना के अंतर्गत कितनी ई सेवाओं को शुरू किया गया है? तो ये हो जाएंगी बावन। यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बाईस, हिमाचल प्रदेश में कितने जिला परिषद कार्यरत हैं? तो ये है बारह जिला परिषद। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसने हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का कार्यकाल सबसे लंबे समय तक संभाला था? तो ये हो जाएंगे श्री वीरभद्र सिंह। तो ये हिमाचल प्रदेश के छः बार मुख्यमंत्री बने थे, ये रिकॉर्ड है अब तक का, ठीक है ना, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है चौबीस, इसमें पूछा गया है कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश का एक हिस्सा किस वर्ष बना? तो जो कांगड़ा जिला है ये हिमाचल प्रदेश का हिस्सा बना था उन्नीस सौ छियासठ में। यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। उन्नीस सौ छियासठ से पहले जो कांगड़ा जिले को पंजाब के अंतर्गत माना जाता था, इसको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है पच्चीस, इसमें पूछा गया है बिजली महादेव मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये कुल्लू में हो जाएगा। इसी के साथ कुल्लू के एक दो प्रसिद्ध मंदिर या स्थान आपको बता देता हूँ। तो कई बार ये भी पूछा जाता है कि राहला फाल कहाँ पर स्थित है? तो ये मनाली में स्थित है और ये ठंडे पानी का झरना है। इसके पश्चात ये भी पूछा जाता है कि नगर कैसल कहाँ पर स्थित है? तो यह भी कुल्लू में स्थित हो जाएगा नगर कैसल। इसके पश्चात मणि मणिकर्ण गर्म पानी का झरना चश्मा ये पूछा जाता है कहाँ पर है? तो मणिकर्ण गर्म पानी का चश्मा ये कुल्लू में स्थित है, पार्वती घाटी में। इसके पश्चात कसोल गर्म पानी का चश्मा पूछा जाता है, ये भी कुल्लू में है। इसके पश्चात खीर गंगा गर्म पानी का चश्मा पूछा जाता है, तो ये भी कुल्लू में है। इनको आपको याद रखना है, यहाँ से प्रश्न बनता रहता है। अगला क्वेश्चन है छब्बीस, सिरमौर राजसी राज्य की स्थापना की थी। तो बताना है कि जो सिरमौर राजसी राज्य की स्थापना किसने की थी? तो ये राजा रसालू के द्वारा की गई थी। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है सताईस, इसमें पूछा गया है करछम बांगतू पनबिजली परियोजना की अधिष्ठित क्षमता कितनी है? तो जो करछम बांगतू पनबिजली परियोजना है इसकी क्षमता हो जाएगी एक हज़ार मेगावाट। ठीक है, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है गद्दी है एक, तो बताना है कि जो गद्दी है क्या क्या है। जो गद्दी है यह अर्ध खानाबदोश जनजाति है, सही हो जाएगा। इसके पश्चात अर्ध कृषक जनजाति है, ये भी सही हो जाएगा। अगला है अर्ध पशुचारी जनजाति है, तो ये भी सही हो जाएगा। इस प्रकार जो यहाँ पर विकल्प डी है ये सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन है उनतीस, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में Himachal Pradesh school education board स्थित है? तो ये है ये है आपके धर्मशाला में। सी सही सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि जो एचपीयू शिमला के किस स्थान में स्थित है, तो जो एचपीयू है ये आपके शिमला के समरहिल नामक स्थान में स्थित है। इसको भी याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। कई बार यहाँ से एक शिमला से एक दो प्रश्न आपको बता देता हूँ। कई बार ये प्रश्न बनता है कि जो जाखू मंदिर है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो ये शिमला में हो जाएगा। ठीक है ना। इसके पश्चात ये भी पूछा जाता है कि कुफरी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो ये भी शिमला में स्थित है, इसको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है तीस, इसमें पूछा गया है रावी नदी का उद्गम हिमाचल प्रदेश के किस स्थान से होता है, तो ये हो जाता है बड़ा बंगाल से। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश का देशांतरी विस्तार क्या है, तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा ए। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत सी परीक्षा में से पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, इसमें पूछा गया है सूबेदार संजय कुमार जिन्होंने परमवीर चक्र जीता था वे हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित थे, तो ये थे बिलासपुर से संबंधित। ठीक है ना, याद रखिएगा इसको। तो जो ये प्रश्न पत्र आगे पूछे जाएंगे HP GK के, ये क्लर्क पोस्ट कोड आठ सौ उनतालीस में पूछे गए थे। अगला क्वेश्चन है बीस, मणिमहेश यात्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में होती है, तो ये होती है आपके चंबा में। कई बार ये प्रश्न भी पूछा गया हाल की परीक्षाओं में कि जो छतराड़ी मेला है या जो छतराड़ी मंदिर है ये कहाँ पर है, तो ये चंबा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, बाबा बालकनाथ मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है, तो जो बाबा बालकनाथ मेला है ये हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में मनाया जाता है। यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बाईस, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में पैराग्लाइडिंग के लिए कौन सा स्थान विख्यात है, तो ये हो जाएगा आपका बीर बिलिंग। ठीक है ना, डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। तो कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि जो बीर बिलिंग है ये किस जिले में स्थित है, तो ये कांगड़ा में स्थित हो जाएगा।
तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद। साथ में आपको बता दूं, आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। इसके ज़्यादातर पार्ट हम बनाएंगे जो आपके HP GK, India GK और Current Affairs से संबंधित होंगे। और ये LT Commission और जो एचपी के बहुत सी परीक्षा हैं इसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, तो इसलिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। ठीक है, thank you.